आओ लौट चले गांव की ओर, प्रकृति की ओर। GaonVani स्टूडियो के रविवार विशेष कार्यक्रम में आप सभी लोगों का हार्दिक स्वागत है। आज हम आपको लेके चलते हैं बानसूर के रामपुर से आगे चलकर पहाड़ी क्षेत्र में नाथूसर गांव के पास में स्थित जो हम यहाँ पर जो भैरू का जो मंदिर है उस प्रांगण के पास में हम लोग अपनी टीम के साथ स्थित है और आप लोगों को यहाँ बताएंगे कि इस मंदिर की गांव के और आसपास के लोगों की काफ़ी आस्था है और लोगों की जो मुराद है, जो सच्चे मन से यहाँ आकर और अपनी मुराद के लिए जो प्रार्थना करते हैं वो निश्चित रूप से पूरी होती है। आसपास के गांव के लोग आ, लोगों की इस मंदिर के प्रति काफ़ी आस्था है और मंदिर का आ, मेले के समय वर्ष में एक बार यहाँ मेला लगता है। स्थानीय लोगों से हम आपसे वार्ता करके और आपसे रूबरू भी कराएंगे कि किस प्रकार इस मंदिर का सामरिक महत्व लोगों की आस्था से जुड़ा हुआ है। हम अपनी टीम के साथ आज प्रातः जल्दी इस नाथूसर क्षेत्र में आए हुए हैं। बरसात धीमी धीमी हो रही है, सर्दी में इस मावठ की बरसात से किसानों के चेहरे भी खिले हुए हैं। हम मंदिर प्रांगण में यहाँ जो महाराज जी का धूणा बना हुआ है उसके पास में और पास में ही ये जो छोटा एक मंदिर स्थित है। चारों तरफ पहाड़ी भरा एरिया है और लोग बिल्कुल ढाणियों के रूप में अपने खेतों के पास में ही घर बनाकर रहते हैं। ज़्यादा बड़ी इस गांव की आबादी नहीं। यहाँ पर स्वयं सहायता समूह की महिलाएं एसएचजी के रूप में संगठित होकर भी स्वयं सहायता समूह चला रही हैं। यहाँ से रामपुर तक का जो रास्ता है लोग पैदल चलकर और रामपुर पहुँचते हैं। बाकी जिन लोगों के पास अपने खुद के व्यक्तिगत साधन है वो मोटरसाइकिल, ट्रैक्टर या जीप वगैरह के माध्यम से भी रामपुर तक चले जाते हैं। बाकी मुख्य रूप से यहाँ के लोगों का जो आजीविका का जो साधन है वो जंगल में पशु पालन करके और साथ में दूध या दूध से बने हुए उत्पाद, मावा या बाकी चीज़ें बनाकर ही यहाँ के लोग अपना जीवन निर्वाह करते हैं। पूरी तरह प्रकृति के ऊपर ये लोग आश्रित हैं और किस प्रकार प्रकृति इन लोगों के साथ इनके जीवन को एक आसान और सुगम बनाने में प्रकृति इनका साथ देती है, क्योंकि ये लोग जंगल में जंगल को अपना पूरा का पूरा एक आश्रय का स्थान मानते हैं। यहाँ पर ये अपने पशुओं को चराने के साथ साथ अपनी दिनचर्या की शुरुआत सुबह भोर से उठकर अपने पशुओं को जंगल में चराने के लेके लेके चले जाते हैं और शाम होते ही ये लोग वापस अपने घर की ओर लौटते हैं। पूरी तरह चारे के लिए या फिर अपनी आजीविका के लिए ये लोग इस जंगल पर, इस प्रकृति पर आश्रित हैं। इस प्रकृति के श्रृंगार के बीच और इस आच्छादित चारों तरफ पहाड़ियों के क्षेत्र के बीच हम आप लोगों को इसी प्रकार के रमणीय और दर्शनीय स्थलों तक पहुंचाने का काम हर रविवार हमारे GaonVani स्टूडियो की टीम के साथ करते हैं। आज यहाँ बरसात धीमी धीमी हो रही है और प्रकृति का ये अजूबा देखकर हमें भी एक मन को शांति और चित्त को पूरा के एक आनंददायी माहौल यहाँ पर प्रतीत होता है। विभिन्न प्रकार के पक्षी, चिड़िया यहाँ पर देखने को मिलते हैं जो स्वतंत्र रूप से विचरण करते हुए रहते हैं यहाँ पर। और ये बिल्कुल आबो हवा साफ स्वच्छ और पूरी तरह ऑक्सीजन जब सांस के द्वारा फेफड़ों तक जाती है तो मन को भी बिल्कुल एक अच्छा भान होता है। आप भी अपने जीवन में व्यस्तम समय में से समय निकाल कर ज़रूर इस प्रकार की प्रकृति के बीच आकर और आप भी इस प्रकार के प्रकृति के श्रृंगार के मध्य अपने आप को रखकर आप महसूस करोगे तो लगेगा कि हाँ, वाक्य में प्रकृति सभी लोगों के लिए इस प्रकार बनी हुई है। सभी का ख्याल रखने के साथ साथ ये हर चीज़ का एक पूरा सुनियोजित तरीके से व्यवस्थित करके रखती है। जिस तरह आज हम देख रहे हैं कि प्रकृति में हर बार जो सर्दी के समय जो बरसात होती है, जिसे लोग मावठ कहते हैं, जिससे ना सिर्फ इस जंगल में पेड़ों को, पौधों को पानी की आपूर्ति होती है, साथ में किसानों के लिए भी ये काफ़ी एक सोने जैसा काम करती है, क्योंकि जहां पानी की कमी है, सिंचाई के लिए साधन नहीं है, उन लोगों के लिए ये जो मावठ है काफ़ी एक तरीके से उनके चेहरे पे खुशी लाने वाला पल होता है। तो इसी प्रकार के नए वीडियो के साथ हम आप लोगों को हर रविवार हमारे गांव वाणी स्टूडियो के चैनल तले इसी प्रकार की नई वीडियो के साथ हम आप लोगों के साथ इसी प्रकार आते रहेंगे। आप देख रहे हैं कि पक्षियों की चहचहाट की जो आवाज़ है वो कानों तक गूंजते हुए बिल्कुल एक मधुर संगीत जैसी प्रतीत होती है। बारिश की बूंदें जमीन पर गिरते हुए और इनकी जो बूंदों की जो आवाज़ है वो भी एक संगीत जैसा भान हो रहा है। नाथूसर में पहाड़ी जो घाटी चढ़ने के बाद में यहाँ जो भैरू का जो ये मंदिर है उस प्रांगण पे हम आप लोगों के साथ यहाँ पर आज इस मंदिर प्रांगण की जो महिमा है उसको हमने इस वीडियो के माध्यम से जाना और स्थानीय लोगों से भी हमने सुना कि इस मंदिर की क्या सामरिक महत्ता है, किस प्रकार लोगों की आस्था का ये केंद्र है। और विशेषकर सबसे बड़ी बात जो हमने देखी कि प्रकृति का चारों तरफ से पहाड़ियों के बीचों बीच ये मंदिर स्थित है और यहाँ पर लोग अपनी मन्नतों के लिए, अपनी आस्था के लिए लगातार यहाँ पर आते हैं। और जब यहाँ वर्ष में मेला लगता है इस मंदिर पर, तब भी आसपास के कई सारे गांवों से लोग यहाँ आते हैं। तो इसी प्रकार हमने देखा कि हमारे बानसूर में, बानसूर तहसील का जो सुदूर अंतिम गांव, जिसे हम राजस्व गांव नाथूसर के नाम से जानते हैं, यहाँ बिल्कुल दुर्गम भरे रास्तों से लोगों को आना पड़ता है और फिर भी यहाँ के लोग संघर्ष करके अपने जीवन को व्यतीत कर रहे हैं। और इस मंदिर प्रांगण में आकर और आसपास के क्षेत्र को हमने देखा तो प्रतीत हुआ कि प्रकृति का ये बिल्कुल एक आच्छादित चारों तरफ से पूरा पहाड़ियों से घिरा हुआ एरिया, पेड़ पौधे और कई तरह के यहाँ पर जीव जंतु विचरण करते हैं स्वतंत्र रूप से। तो आप भी इस प्रकार के प्रकृति के जो दर्शनीय स्थल हैं उनको आकर देखें। और हम हमारे GaonVani स्टूडियो के अगले वीडियो में इसी प्रकार की एक नई रोचक कहानी से आपको लोगों को रूबरू कराएंगे और आपसे विदा चाहेंगे। जय हिंद, जय भारत।